Hey guys, welcome to my channel. आज की वीडियो में बताएंगे कि अगर आप sharechat ऐप को ओपन कर रहे हो, sharechat app open nahi ho raha hai, sharechat ऐप अगर ओपन हो जा रहा है तो सही से नहीं चल रहा है, कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। अगर आपके sharechat में भी प्रॉब्लम आ रही है, sharechat app nahi chal raha hai, सही से ओपन नहीं हो रहा है, तो इसको कैसे ठीक कर सकते हो। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग बताऊंगी, आपको ये सेटिंग कर लेनी है और उसके बाद आपका जो sharechat ऐप है वो ठीक से चलेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको देखना है कि आपका जो भी इंटरनेट कनेक्शन है वो प्रॉपर है या नहीं है। आप देख लेना, sharechat के अलावा भी बाकी जो ऐप हैं यूट्यूब वगैरह ओपन करके अगर आपका यूट्यूब सही से चल रहा है देन ठीक है, आपका इंटरनेट कनेक्शन ठीक है। नेक्स्ट थिंग कभी-कभी आती है कि जो हमारा डेली डेटा होता है वो ख़त्म हो जाता है, उसकी वजह से भी ऐप नहीं चलता है। तो आप ये चेक कर लीजिएगा कि आपका जो लिमिटेड डेटा है वो ख़त्म हो गया है या है। अगर ख़त्म हो गया है देन डेटा प्रॉब्लम है, अगर ख़त्म नहीं हुआ है तो उस केस में आपको कुछ सेटिंग बताऊंगी जो कि आपको कर लेनी है। यहाँ पे सबसे पहले आपने जाना है प्ले स्टोर में एंड जैसे ही प्ले स्टोर में आते हो इस तरह से पेज आपको शो हो जाएगा। ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे आपको टाइप करना है sharechat और यहाँ पे sharechat ऐप ओपन हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे ओपन की जगह अपडेट का ऑप्शन मिलता है देन आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। अगर आपके में अपडेट का ऑप्शन आ रहा है तो पहले तो आपको अपना sharechat ऐप अपडेट करना है। जब आप अपडेट करोगे आपका ऐप अपडेट हो जाएगा, उसके बाद आपने यहाँ पे ओपन का ऑप्शन मिल जाएगा और आप ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपका जो ऐप है वो ओपन हो जाएगा। अब उसमें जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो फिक्स हो गई होंगी क्योंकि आपने ऐप को अपडेट कर लिया है। इन केस यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन नहीं आता है देन क्या करना है, यहाँ पे आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में आना है। जैसे ही फ़ोन की सेटिंग में आते हो इस तरह से पेज शो हो जाएगा। यहाँ पे आपको ऐप या एप्लीकेशन करके ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको फिर मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट करके ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। एंड जैसे ही यहाँ पे क्लिक कर लेते हो इस तरह से पेज जो है वो शो हो जाता है। यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, आपने यहाँ पे टाइप करना है sharechat. जैसे ही sharechat ऐप सर्च कर लेते हो इस तरह से ऐप जो है वो आ जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स शो होंगी, तो यहाँ पे आप देख लो आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन मिलेगा तो फोर्स स्टॉप करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लियर कैच करना है एंड ओके करना है एंड फिर से क्लियर डेटा करना है एंड ओके करना है। ये सेटिंग जब आप कर लेते हो इसके बाद आपको बैक आ जाना है। अब यहाँ पे लास्ट एंड फाइनल सेटिंग आपको करनी है, आपको अपने फ़ोन को एक बार फ्लाइट मोड पे लगाना है एंड कुछ सेकंड ऐसे ही छोड़ देना है। इसके बाद वापस से अपने फ़ोन को फ्लाइट मोड से हटा लेना है। जब आप ये सारी सेटिंग कर लेते हो उसके बाद आपने sharechat ऐप ओपन करनी है। अब यहाँ पे आपका जो sharechat ऐप है वो प्रॉपर चलेगा, कोई भी दिक्कत या परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा, sharechat ऐप अच्छे से चलेगा। अब अगर आप sharechat ऐप ओपन करोगे तो आपका sharechat ऐप सही से चलेगा, ऐप को चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ऐप आसानी से ओपन हो जाएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें।
और अगर आप मुझसे किसी Topic पे वीडियो चाह रहे हो देन कमेंट कर सकते हो ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके Topic से रिलेटेड बना सकूँ। एंड चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल ज़रूर Subscribe करिए और पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। Thanks for watching.